Hello friend, welcome back to my YouTube channel Gyan tech series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने जियो के फ़ोन से या samsung के फ़ोन से या किसी अदर फ़ोन से अगर किसी को मैसेज सेंड करें लेकिन मैसेज सेंड नहीं हो रहा है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज की इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट, इस वीडियो को पूरा देखें, तभी आप अपनी इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे, फिक्स कर पाएंगे। तो फ्रेंड चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो में आपको दो तरीके बताऊंगा। सबसे पहला तरीका है कि आपको अपने मोबाइल की सेटिंग्स पर जाना है। अब आपके फ़ोन में जितने भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा आपका अपना मैसेज का ऑफिशियल ऐप। अब आपको क्लिक करना है अपने मैसेज के ऑफिशियल ऐप पर। इसमें क्लिक करने के बाद नीचे जाएंगे, स्टोरेज में क्लिक करेंगे और क्लियर कैचे करना होगा। इससे आपके मैसेज की जितनी भी टेम्परेरी फाइलें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। दूसरा तरीका है कि आप जैसे भी किसी भी पर्सन को मैसेज करते हैं तो आपको अपनी सिम को एक्टिवेट होना चाहिए, सिम में रिचार्ज होना चाहिए। बहुत सारे फ़ोन में रिचार्ज नहीं होता, इस वजह से प्रॉब्लम होती है, ये फिर आपके नेटवर्क इशू है, इस वजह से प्रॉब्लम होती है। तो ये कुछ तरीके आप यूज करने के बाद आपकी ये प्रॉब्लम हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।